नमस्ते मूवी स्पॉट में आपका स्वागत है आज मैं एक जापानी फिल्म की व्याख्या करने जा रहा हूँ मूवी नेम वाशिंग मशीन कहा जाता है, सावधान रहें और अपना ख्याल रखें हाशिमोटो टोक्यो के गिंजा में रहने वाला एक अधेर उम्र का व्यक्ति है, वो होने के बाद आर्थिक रूप से संघर्ष कर रहा है अपनी नौकरी से निकाल दिया, एक सुबह वो कपड़े धोने के लिए कपड़े धोने की जगा जाता है लोड करने के बाद ड्राय के उपर वो चाहता है कि वो बियर की कैन का आनंद ले सके, ड्राय के अंदर कुछ गिरता है और बनाता है एक जोरदार शोड, चेक करने पर उसे अंदर बियर की कैन मिली सबसे पहले हाशिमोटो का मानना की कोई हो सकता है कि उसे वहीं छोड़ दिया हो लेकिन जब बियर ठंडी हो जाती है तो वो भरमित हो जाता है पुराना जगा का क्लीनर लापरवाही से उससे कहता है कि ड्राय सब की इच्छा पूरी करता है हाशिमोटो सोचता है वो एक पागल है और उसकी उपेक्षा करता है लेकिन वो आदमी करीब आता है और घोशना करता है कि वो सच कह रहा है बाद में वो चला जाता है हाशिमोटो अपने कपड़े साफ होने की प्रतीक्षा करते हुए बियर पीता है एक लड़की में प्रवेश करती है कमरा और उसके कपड़े धोने का भार हाशिमोटो में कभी महिलाओं से बात करने की हिम्मत नहीं हुई होने के कारण वो अपनी पूरी जिंदगी सिंगल रहे है वो घबराहट से सीट के अंध तक जगब बनाने के लिए स्कूटर चलाता है उसके लिए लड़की उसके पास बैठ जाती है और बातचीट शुरू कर देती है उसने उसे कपड़े धोने में देखा है पहले भी कई बार और उस पर क्रश विक्सित कर चुका है दूसरी और हाशिमोटो बेखबर है बातचीट शुरू करने के उसके प्रयासों के बारे में वो अब खाली कैन को कूडेदान में फेक देता है लेकिन यह फर्ष पर उतरता है जब वो उसे लेने के लिए उठता है तो कॉंडो रोने लगता है एक असहज हाशिमोटो ने उससे पूछा कि क्या गलत है जब उसने खुलासा किया कि उसने 40 कमपनियों के लिए साक्षातकार किया था लेकिन किसी में चैन नहीं हुआ उसे बहतर महसूस कराने के लिए वो उससे कहता है कि उसे भी निकाल दिया गया था उसकी नौकरी से वो सोचता है कि वो इतनी सारी कमपनियों के लिए साक्षातकार करने में सक्षम थी ये आश्चरे जनक है, इसका मतलब है कि उसके पास किसी भी उम्मीदवार की तुलना में साक्षातकार में सबसे अधिक अनुभव है मिलता है चैट के बाद लड़की अपनी स्थिती को अलग तरह से देखने लगती है वो उसके लिए धन्यवाद अच्छा होने के बावजूद वो सिर्फ एक अजनबी है उसके बाद वो अपने कपड़े बाहर लाता है और उसकी विदाई की कामना करता है जैसे ही वो जा रहा है, लड़की खुद को कॉंडो के रूप में पेश करती है मुठभेड के बाद हाशिमोटो खुशी-खुशी घर लोट आया रात में उसकी माँ उसे फोन कर बताती है कि उसके पिता अस्पताल में भरती कराया गया है उन्हें अस्पताल के बिल का भुक्तान करने के लिए कुल तीन लाख येन की जरूरत है जिम्मेदारी हाशिमोटो पर आती है लेकिन उसके पास न तो नौकरी है और नहीं बचत फिर भी वादा करता है उन्हें पैसे भेजने और जल्द से जल्द उनसे मिलने के लिए वो कपड़ धोने की जगह पर लोटता है अगली सुबह वो लगभग निश्चित है कि बूड़ा कल से जहासा दे रहा था लेकिन वो अभी भी चाहता है सिध्धान्त का परीक्षन करें वो ड्राय के सामने खड़ा होता है और तीन लाख येन मांगता है कुछ सेकंड प्रतीक्षा करने के बाद उसे पता चलता है कि यह विचार कितना मूर्ख है वो जाने वाला है जब अचानक ड्राय के अंदर पैसे का एक बंडल दिखाई देता है हाशिमोटो इसे बाहर लाता है फिर भी करने में असमर्थ विश्वास है कि यह वास्तव में काम किया बंडल में ठीक उतनी ही राशी है जितनी उसने मांगी थी जैसे ही वो इसके साथ दूर जाने की कोशिश करता है वो देखता है कि बियर कल से गायब हो रहा है पुराना आदमी उसे बताता है कि ड्राय से मिलने वाली चीजें एक दिन में गायब हो जाएंगी उसे सावधान रहना चाहिए घाशिमोटो ने उसे धन्यवाद दिया और बाहर भाग गया वो कॉंडो से टकराता है फिर कौन उसे बताता है कि उसे अपने जीवन में पहली बार दूसरे साक्षातकार के लिए आमंतरित किया गया था हाशिमोटो उसे बधाई देता है और फिर से उसकी मा का फोन आता है कॉंडो उसकी बात सुनता है और अपने बीमार पिता के बारे में पता चला थोड़ी देर चैट करने के बाद हाशिमोटो जल्दी से भेजने के लिए निकल जाता है पैसा गायब होने से पहले उसके बाद वो वापस लोट जाता है कपड़े धोने की जगा फिर से वो जीवन में अपनी सभी समस्याओं को हल करने के लिए इसका उप्योग करने की योजना बना रहा है अत इस बार वो एक अच्छा सूट मांगता है जिसे वो नौकरी के लिए साक्षातकार के लिए पह विफलता के बाद हाशिमोतो को पता चलता है कि अब उसके पास असीमिद्धन का स्रोथ है उसे नहीं करना चाहिए नौकरी की तलाश में अपना समय बरबाद करें इसके बजाए उसे अपने जीवन का पूरा आनंद लेना चाहिए इतना अगली सुभा वो सुनिश्चित कर पता है कि कोई भी आसपास ना हो और एक आत्म विश्वासी और सुन्दर लड़की की कामना करता है उन्होंने आगे कहा कि लड़की एक मॉडल की तरह सुन्दर सभी से इरशा करें ऐसी ही एक लड़की बाहर निकली ड्राया हाशिमोटो को उसकी सुन्दरता से मंत्रमुग पूद्धर कर देता है। वो उसे खरीदारी करने के लिए ले जाता है और ड्रायर से पैसे का उपयोग उसे सब कुछ खरीदने के लिए करता है चाहता है। वो अचमबित है टिपणी द्वारा लेकिन इसे अंदेखा करने का फैसला करता है। सुभा में वो अंत में पर्याप साहस जुटाता है उसे चूमने के लिए जुग जाओ लेकिन वो उसके ठीक पहले गायब हो जाती है। बस एक ही चीज बची है कपड़े और गहने उसने उसके लिए खरीदे। हाशिमोटो ने लड़की के साथ संबंध महसूस किया लेकिन वो अब गायब होने से दुखी नहीं है कि उसे जितनी चाहे उतनी गल्फ्रेंड मिल सकती है। उस दिन से वो हर सुबह कपड़े धोने की जगा पर आता है और उसे एक नई प्रेमिका मिलती है प्रतियक एक अलग व्यक्तित्व के साथ। पढ़ गया अंगूठी वो गुस्से में है। वो इस बात को लेकर भी असमंजस में है कि उसने चन्द दिनों में इतना पैसा कैसे कमा लिया। जब हाशिमोटो उस रात फिर से कपड़े धोने की जगा पर जाता है तो वो कोंडो में भाग जाता है। वो उसके बारे में पूछती है जिस पैसे पर वो दावा करता है कि उसने लोटरी जीती है। उसे यह भी पता चलता है कि वो एक आकस्मिक रिष्टे में है उस लड़की के साथ जिसे उसने पहले देखा था। देता है और उसे बताता है कि वो उससे प्यार करता है। वो कुछ मिन्टों के बाद केवल अंगूठी को छोड़कर गायब हो जाती है। हमेशा की तरह हाशिमोटो अंगूठी को अपने पास रखता है और अपने दिन को जारी रखता है। चूंकि वो अब तक मासूम लड करते हैं कोंडों वहाँ पहुचता है और उन पर जासूसी करता है। वो उसे कई अंगूठी यां देते हुए देखती है जो उसने एकत्र की है अब तक उसे अपनी मा का फोन आता है और उसे कुछ सेकंड के लिए चुप रहने के लिए कहता है। जब वो नहीं उसे कमरे से बाहर निकलना होगा। कॉंडों लड़की से बात करने का मौका लेता है और पूचता है उसने पुराने हाशिमोटों के साथ क्या किया हैं। जब लड़की उस पर हस्ती है और उसे जाने के लिए कहती है। गुशे में आकर कॉंडों ने उसकी अंगूठीयां चीनने की कॉल के बाद बूरा आता है हाशिमोटो ने कहा कि वो उसे ड्राय के बारे में एक महत्वपून बाद बताना भूल गया है। करता है कि वो उस लड़के में बदल जाएगा जिससे वो कुछ दिनों पहले मिली थी पहले। इच्छा के कारण हाशिमोटो को ड्राय में टेलीपोर्ट किया जाता है। गिर जाता है जबकि कॉंडो उसे असमंजस में देखता है। ऐसे ही और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, अधिसूचना चालू करें, और चैनल को मदद करने के लिए एक लाइक छोड़ दें। देखने के लिए धन्यवाद। झाल लिए में आउक लिए एक लग़ देखने के । V했िए प्सक्राइब करते के लिए सकतित्तर देखने के लिएर जिए